नमस्कार दोस्तों, very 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 good morning. अभी मैं कर रही हूँ अपनी सुबह की शुरुआत। भोलू जी को खाना दे दिया है। इसके बाद मैंने कर दिया था एक बड़े वाला कांड, तो उस कांड को सही कर रही हूँ मैं। अब कांड क्या किया था वो मैं बता देती हूँ। मैंने कल कपड़े धुले थे, तो वैसे तो मैं इनके कपड़े हमेशा अलग धुलती हूँ अपने कपड़ों से, और लेकिन हुआ क्या कि पता ही नहीं कैसे इनकी शर्ट में ना रेड कलर का कलर लग गया। अब मेरे तो कोई कपड़े थे नहीं, इनके कपड़ों में कोई रेड कलर का था नहीं, बट पता ही नहीं ये रेड कलर का कहाँ से लगा। शायद मैंने डालते हुए ध्यान नहीं दिया कि इस पर पहले से ही लगा हुआ था या कुछ भी हो, लेकिन गलती मेरी ही निकलनी है चाहे कुछ भी हो जाए। तो मैंने ये सर्फ के पानी में भिगो के रख दी थी, गर्म पानी में, जिससे कि इसका जो रंग है वो आसानी से उतर जाए। इसके बाद मैंने यहाँ पे जो कपड़े रात को सुखाए थे, मेरी अधिकतर आदत है मैं कपड़ों को पहले ही सुखा के रख देती हूँ, मतलब धुल के रख देती हूँ, रात को ही धुल देती हूँ अधिकतर। तो जो मैंने रात को कपड़े धुले थे वो मैं यहाँ पर सुखाने के लिए मैंने डाले हुए हैं। तो मैं चेक कर रही थी कि ये सूखे हैं या नहीं सूखे। वैसे तो अगर देखें तो रात से लेके दिन तक अगर आप कपड़े सुखाओगे ना तो वो काफ़ी हद तक सूख जाते हैं गर्मियों में तो, बट फिर भी चेक करना सही रहता है, क्योंकि फिर मुझे ये प्रेस होने के लिए देने हैं इनके जो भी कपड़े हैं, क्योंकि हम जा रहे हैं ससुराल। अभी इरादा तो है ससुराल जाने का, तो उससे पहले कंप्लीट करके रखे, जिससे कि फिर आने के बाद परेशानी ना होने कपड़ों की। और ये हुआ कि मैं वहाँ रुक गई तो इनको कपड़ों की परेशानी नहीं होगी। शर्ट को काफ़ी टाइम हो गया था भिगाए हुए, तो मैं चेक कर रही थी कि इसका कलर निकला या नहीं निकला। और इस बीच में मैंने बहुत सारे काम अपने ख़त्म कर लिए थे, यानी कि नाश्ता वगैरह बनाने का काम ख़त्म कर लिया था। वो मैं काफ़ी टाइम शेयर कर चुकी हूँ, काफ़ी बार शेयर कर चुकी हूँ, तो इस वजह से मैं यहाँ पर शेयर नहीं कर रही हूँ उसको, वरना फिर वही हो जाता है कि बार बार एक चीज़ शेयर कर रहे हो, तो इसलिए मैं उसको शेयर नहीं कर रही हूँ। तो शर्ट मैंने यहाँ पे चेक की थी, इसका रंग नहीं निकला, तो मैंने इसमें से थोड़ा सा सर्फ निकाल लिया था। हुआ ये कि मुझे ना मेरा जो पोचा है मोप वाला उसको साफ़ करना था, तो मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी कि उसको साफ़ करूँ, तो उसको साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पर सर्फ का पानी निकाल लिया है और मैं इसको नॉर्मल तरीके से साफ़ करूँगी, क्योंकि अब मुझे चेंज ही करना है। लेकिन मैं सोच रही हूँ कि ये भी नए घर में ही चेंज करूँ, क्योंकि यहाँ का फर्श है ना, ये बार बार चेंज करने पे भी काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है। और हम वहाँ पे अपने फ़र्श की घिसाई कराएंगे पहले, जिससे कि वो साफ़ हो जाए और उसके बाद में इतना ज़्यादा गंदा ना हो ये मोप। तो मैं इसलिए सोच रही हूँ कि चेंज करूँ। और इसको ना काफ़ी टाइम हो गया है यूज़ करते हुए, क्योंकि फ़र्श पे ज़्यादा तो यूज़ होता नहीं है, मार्बल वगैरह होता है या फिर जो टाइल्स होती है इन पे ज़्यादा तो ना तो घिसता है ना ही ख़राब होता है, तो फिर ज़्यादा ये चल जाता है। तो मेरा काफ़ी टाइम चल गया है। और मैं इस तरीके से यानी कि गर्म पानी में पहले इसको कर रही हूँ और फिर यहाँ पर इसको साफ़ कर रही हूँ। नॉर्मल जैसे आप जब पोछा करते हैं ना तब करते हैं, तो उसी तरीके से मैं कर रही हूँ। और मेरे साथ में यहाँ पता है क्या दिक्कत हो रही थी, ये ना बहुत ज़्यादा फिसल रहा था क्योंकि इसमें ऊपर सर्फ लग रहा था, तो मैंने अपनी उंगली फंसाई हुई थी और उंगली से भी ये बार बार निकल रहा था, तो ये थोड़ा मुझे प्रॉब्लम हो रही थी। और ये ना मुझे मतलब ये काम मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता इसको साफ़ करना या कुछ भी। वैसे आप चाहे तो इसके अंदर से निकाल के भी आप इसको साफ़ कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही कर लेती हूँ, ये मुझे ईजी पड़ता है। और मैंने सोचा भी है कि यार चेंज तो करना ही है, तो इतनी टेंशन इतनी झंझट क्यों लेनी, तो इस वजह से मैंने ऐसे ही साफ़ कर लिया। अच्छा, मुझे एक बात और आप लोगों से शेयर करनी थी। मेरे साथ में पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो रहा है, अब ना मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन किसी के पास नहीं जा रहा है। हर कोई मुझे ये कह रहा है, जिसमें मैं कहती हूँ ना कि वीडियो आज ये वाली वीडियो में मैं ये वाली बात हुई है, तो हर कोई मुझे बोलता है तूने वीडियो डाली यार, हमें तो पता ही नहीं चला, हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आया। और ना ही फ्रंट पेज पे जैसे वीडियो डालते हैं ना तो फ्रंट पेज पे दिखाई देती है ना, तो वो भी दिखाई नहीं दे रही है अब। और टैब का तो जा रहा है कुछ लोगों के पास में, जैसे कम्युनिटी टैब डाल देते हैं तो वो तो कुछ लोगों के स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, बट वैसे नहीं दिखाई दे रहा है। इसलिए वजह से मेरे व्यू पे भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ रहा है। वैसे तो इतने कम थे, ऊपर से और ज़्यादा कम हो गए, क्योंकि शायद मैंने 2-3 दिन रेगुलर वीडियो नहीं डाली, तो इस वजह से मुझे ये दिक्कत आई थी। लेकिन मैं क्या अच्छा सोच रही थी कि मैं प्रॉपर व्लॉगिंग करूं, क्योंकि ऐसा होता है कि मैंने पहले जैसे रिएक्शन इस पर रिएक्शन देती थी, फिर उसके बाद में मैंने 1-2 स्लेट पेंसिल की अपने एक्सपीरियंस की वीडियो डाल दी, तो वो मेरी वीडियो इतनी चलने लगी ना कि मेरी जो सर्च जा रहा है वो स्लेट पेंसिल से रिलेटेड वीडियोज़ में ही जा रहा है सर्च मेरा। तो इस वजह से मेरी इन वीडियोज़ पे व्यूज़ नहीं आ पा रहे। जब इनमें से कोई वीडियो चलेगी तो फिर इन वीडियोज़ में भी व्यू आने शुरू हो जाएंगे, तो ऐसा थोड़ा होता है। तो इसलिए प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिएगा, थोड़ा शेयर करेंगे आप लोग तो मेरी जो वीडियोज़ हैं वो औरों के रिकमेंडेशन में भी जानी शुरू हो जाएगी। यहाँ कर रही हूँ मैं सफाई, पोछा आज लगा रही हूँ मैं झाड़ू बाहर के साइड में, क्योंकि तूफान वगैरह चलता है ना, बहुत तेज़ तेज़ हवा चलती है, तो रोज़ यहाँ पर इतनी ज़्यादा धूल हो जाती है। और इतनी ज़्यादा धूल में ना मुझे धूल से प्रॉब्लम है, तो मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है कि मैं रोज़ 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 यहाँ पर झाड़ू लगाऊं। या फिर ये भी पॉसिबल नहीं होता कि अगर आप कुछ काम कर रहे हैं तो इसको शेयर आप करें ही। तो इस वजह से मैं कभी-कभी शेयर कर देती हूँ कुछ चीज़ें, क्योंकि मैं नहीं चाहती वही चीज़ें व्लॉग में रिपीट होती रहे। और पहले तो नीचे भाभी रहती थी तो वो अपने नीचे बिल्कुल साफ़ करके रखती थी, लेकिन अब वो नहीं है, वो यहाँ से चली गई है। तो होता ही है कि ऊपर नीचे दोनों का दिक्कत हो जाती है, बहुत सारा करना पड़ता है। और झाड़ू ही मैंने यहाँ पे लगाई है क्योंकि मैं अपना पोछा यहाँ पे यूज़ नहीं करना चाहती। और हाथ से पोछा बैठ के पोछा लगाने वाला वो डॉक्टर ने मुझे अभी मना किया हुआ है कि आपको नहीं लगाना है, तो इस वजह से मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है।
काफ़ी टाइम मुझे हो गया है, मेरा ना योगा भी छूटा हुआ है और मुझे योगा दोबारा से शुरू करना है। जब से भोलू जी आए हैं तो बहुत काम करने में डिफ़िकल्टीज आती है, क्योंकि क्या होता है जब मैं बैठी हुई होती हूँ, नॉर्मल बैठ के काम कर रही हूँ, तो महाराज सो रहे होते हैं। लेकिन जब मैं अपना कुछ काम करने लग जाती हूँ, झाड़ू पोछा, तो ये क्या होता है महाराज उठ के बैठ जाते हैं और फिर शैतानी करना शुरू कर देते हैं। और अब ये इतने ज़्यादा शैतान हो गए ना कि मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगी है कि इनको भी संभालो और वो भी करो। और दिक्कत ये भी है कि पहले मैं इनको गोद में उठा के काम कर लेती थी, लेकिन अब मुझसे ये ज़्यादा देर तक गोद में भी नहीं उठाए जा रहे हैं, क्योंकि ये बड़े हो रहे हैं, लंबाई में हो रहे हैं। और मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि यार ये तो देसी लग रहा है, इसको क्या होता जा रहा है। मैंने कहा कोई भी है अपना है भैया, मुझे वैसे फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ों से कि देसी है या कुछ भी है। मुझे सिर्फ एक बेबी अडॉप्ट करना था और पापा को ये मिला तो पापा ने फिर कहा कि मुझे तुम भैया तुम ले लो, तुम्हें चाहिए, तो मैंने एकदम से हाँ बोल दी। तो मुझे से ये हुआ है, मैंने अडॉप्ट किया है, मैंने शॉप नहीं किया है, मैं यानी कि मैंने ख़रीदा नहीं है। बट मैं यही कहूँगी, मुझे काफ़ी लोग बोल रहे हैं, जैसे किसी को पता चलता है ना कि हमें भी ला के दे दो, हमें भी ला के दे दो, तो भले ही पैसों में दे दो, ये है वो है। तो भाई मैं यही कहती हूँ कि यार तुम्हें पैसों में लेना है तो बहुत सारे लोग बेचते हैं, मुझे इन चीज़ों के बीच में मत घसीटो, क्योंकि पता है क्या है कि मुझे ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती कि पैसों में आप वो ख़रीद रहे हो या फिर अगर कोई फ्री में दे रहा है ना। देखो इन कुत्तों का क्या होता है, इनको ना मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा तगड़े वाला होता है, खाने पीने का भी इनका ये सिंपल रोटी वगैरह इनको नुकसान दे जाती है, मेंटेनेंस इनका तगड़ा होता है, बालों का भी, सब चीज़ का, वैक्सीनेशन का भी। इससे ज़्यादा जो हमारे देसी कुत्ते होते हैं रास्ते में होते हैं बेचारों को, उनको ज़रूरत भी होती है घर की, और उनका मेंटेनेंस भी बिल्कुल हल्का है, उनको कोई भी रख सकता है, कोई भी उनकी केयर कर सकता है, ये काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती पड़ जाता है। तो मैं यही बोलती हूँ कि भैया अगर आप ये सोच रहे हो कि आप पैसे लगा के उनको ख़रीदो और फिर उनकी जो है पैसे खर्च करने में आप ये कहो कि नहीं मैं नहीं करना चाहती, या फिर आप फ्री में किसी के यहाँ से ले जाओ ले आओ, क्योंकि फ्री का लेके आ जाता है ना तो लोगों को कदर नहीं होती है। मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं, वो कहीं भी बेचारे पड़े रहेंगे। ये जो होती है ना, जैसे गोल्डन रिट्रीवर है, हस्की है, ये एसी के बिना रह ही नहीं सकते, इनको ठंडक चाहिए। तो हमारे भोलू जी के लिए भी मुझे पूरे दिन एसी चलाना पड़ता है और इसी वजह से अब मेरा बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है। बट मैंने सोचा कि यार जब बच्चा हमारा है तो हम क्यों ना करें, क्योंकि अगर बच्चा हमने रखा है किसी का तो उसके केयर करना भी तो हमारा फ़र्ज़ है। अब हमारा बच्चा हो तो हम केयर करेंगे, तो जब हम इसको बच्चे की तरह अपने घर में लाएँ, और ये ना बिल्कुल बच्चे होते हैं, इनकी हर चीज़ बच्चों की तरह करती है, तो जो लोग इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं संभाल सकते ना वो मत लाएँ अपने घर में, क्योंकि इनका बिल्कुल बच्चों जैसा काम होता है और बिल्कुल बच्चों की तरह ही इनकी केयर करनी पड़ती है। तो मेरा हो चुका है यहाँ पे काम कंप्लीट, मैं चलती हूँ। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you so much.